मुझे ये बताएं डॉक्टर फ़ाइज़ा, जब हम बात करते हैं उन तमाम ख़वातीन की जो घर से बाहर जाके कमा तो रही है, घर पे उनका एक्सेप्टेंस नहीं है, लेकिन उनकी कमाई जो है वो घर पे भी इस्तेमाल करते हैं उनके खावंद, लेकिन उसके साथ साथ वो ये भी क्लेम करते हैं कि घर के जो काम है उन्होंने आके करने ही करने हैं, चाहे वो नाइन टू फाइव काम करती है, लेकिन नाइन टू फाइव के बाद अगर आप सिक्स ओ क्लॉक घर एंटर होती हैं तो डिनर आपने बनाना है या बहुत सी चीज़ें हैं जिनकी जिम्मेदारी आप अपने वाइफ पे ही फेंक रहे होते हैं। सो वाई ये नोशन क्यों नहीं चेंज हो सकता कि मर्द भी कुछ काम बांट सकता है अपने बच्चों का, मियाँ बीवी मिलकर शेयरिंग कर सकते हैं बच्चों की तालीम और तरबियत में और घर के घर को संवारने में?
जैसे कुछ फैक्टर्स मैंने पहले बताए, एक और बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर है जो हमारे रिलीजन से थोड़ी दूरी भी है। ये जो समझ लिया गया है कि ख़वातीन ने ही सारे काम करने हैं और ये उनके फ़राइज़ में आता है, ऐसा हमारा रिलीजन या हमारा इस्लाम नहीं बताता। ये इस्लाम की इनफैक्ट मिस इंटरप्रटेशन है, ये हमारे कल्चर बिलीव से आता है, ये हमारे इस्लाम से नहीं आता। इस्लाम में तो हमारे जो पैगंबर हैं उनके थ्रू भी बहुत सी मिसालें सामने रखी गई कि वो कैसे घर का काम करते थे, अपने बहुत सारे काम खुद करते थे, ज़ाहिर है कि वो ख़वातीन को ना करने पड़े, लेकिन इसकी प्रैक्टिकल इम्प्लीमेंटेशन हमारी सोसाइटी में नहीं है। तो ये कल्चर सिस्टम डिफरेंट बात है और हमारा रिलीजियस एस्पेक्ट डिफरेंट बात है। तो एक फैक्टर जो है वो हमारी दीन से दूरी भी है और दीन की, जैसे मैं कह रही हूँ, मिस इंटरप्रटेशन, उसकी गलत समझ बूझ भी है। जब तक हम उसको सही समझेंगे नहीं, ये कहीं नहीं कहा गया कि वो काम ख़वातीन नहीं करना है, जॉब्स मिलके कर सकते हैं और ये दोनों के लिए है।
आप मिलके कर सकते हैं काम, राइट? बिल्कुल किया जा सकता है, there is no,
घर का काम इस तरह नहीं है कि वो कोई ड्यूटी है, जैसे जॉब डिस्क्रिप्शन के अकॉर्डिंग कि वो जॉब ड्यूटी उसी ने परफॉर्म करनी है।
बिल्कुल,
जैसे मैं टीच भी करती हूँ और क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट भी हूँ, तो जो मेरे क्लाइंट का सेशन है वो मैंने ही लेना है क्योंकि उसमें मैं एक्सपर्ट हूँ। घर के काम में इस तरह से नहीं है, उसमें बहुत ही बैलेंस क्रिएट करने का कहा गया है और हमें हमारे दीन से भी यही चीज़ें मिलती हैं, लेकिन वो बैलेंस हमें देखने में नज़र नहीं आता। जैसे मैम कह रही हैं वो बहुत ही रेयर है, इनके घर में होगा, मेरे घर में होगा, मेरी एक दो और कलीग्स के घर में होगा जो ये अच्छा बैलेंस होगा, लेकिन ये अब working women ज़्यादा हैं और ये बैलेंस बहुत कम है। तो ये बैलेंस क्रिएट करने की ज़रूरत है और ये जो फैक्टर रिलीजन वाला है ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो आपका प्रोग्राम वाकई बहुत अच्छा है, अगर रिलीजियस Scholars के थ्रू भी ये मैसेज स्प्रेड किया जाए कि हमारी जो रिलीजन की सही इंटरप्रटेशन है, सही उसका मीनिंग है, वो समझाया जाए सबको, क्योंकि समझा ये जाता है कि हमारा दीन ये कह रहा है।
thank you.
ये डोमिनेंसी में भी बहुत ज़्यादा कहा जाता है कि शायद इस्लाम ने ऐसा करने को कहा, ऐसा नहीं कहा।
डोमिनेंसी, मेल डोमिनेंसी सोसाइटी में, हाँ जी, it's in in our society and starting से ही ऐसा है। और Falahat, if I would like to ask you that कि since you belong to this field, since you are a working women, तो आप मुझे ये बताएं कि बीइंग अ working women एक औरत को क्या challenges फेस करने पड़ते हैं इस फील्ड में, वर्किंग फील्ड में?
I think सबसे जो वर्किंग फील्ड में जो सबसे बड़े चैलेंज है वो ये है कि आपको पहले पता होना चाहिए कि आपने बिज़नेस कर रहे हैं तो वो कौन सी आपको बिज़नेस, एक तो आपका बिज़नेस मैनेजमेंट, आपको बिज़नेस जो आपका है कि आपने करना क्या और कैसे करना है। आप ऐसे ही अगर शुरू कर दें कि I am interested in such and such, जैसे प्रोफेशन कुकिंग की आपने करना है या आपने कपड़ों का करना है, या बेसिक तो ये ज़्यादा होते हैं बट और भी बहुत से प्रोफेशंस हैं, like opening up a day care centre, कुछ भी करना है और उसके बारे में आपने अपनी आइडिया वैलिडेशन नहीं किया हुआ, आपने अपना बिज़नेस प्लान नहीं बनाया हुआ, आपको अपनी मार्केट नीश का नहीं पता कि किस जगह इसकी ज़रूरत है और आप इसको कैसे आगे बढ़ा सकते हैं, और आपके पास फाइनेंशियल मैनेजमेंट आपकी नहीं है और कहाँ से आने, औरतों के तो पास फाइनेंशियल भी प्रॉब्लम होती है कि वो कैसे आपने करना है उसको, अगर आपने लोन लेना है या आपने जैसे जो भी करना है, कहाँ से लेना है, क्या करना है।
हम्म definitely. So do you think कि औरत की डिपेंडेंसी भी मर्दों पर ज़्यादा है?
बहुत ज़्यादा है क्योंकि कॉन्फिडेंस नहीं उनका होता, कॉन्फिडेंस बिल्डिंग नहीं की जाती कि नहीं नहीं तुम्हें नहीं पता, तुम्हें नहीं पता, सबसे बड़ा जो एक कैप्शन है कि तुम्हें नहीं पता, तो उसमें वो, हाँ उसमें वो औरतें, और फिर अगर बाहर जाएंगी भी तो जो आपकी कॉस्टिंग प्राइसिंग होती है, आपका एक पूरा एक फॉर्मेट है जो आपने जिसको फॉलो करना है, इतनी मुश्किलात और आती हैं, आप ऐसे एक बिज़नेस शुरू कर देंगे वो अच्छा नहीं चल सकेगा।
हम्म हम्म बाहर की अभी हवा नहीं लगी है।
तो औरतों को ये इस चीज़ का पता होना चाहिए। तो उस उस लिहाज से ऐसे फिर मुश्किलात आती हैं और फिर वो हिम्मत हार के तो छोड़ देती हैं, और घर से तो वैसे ही आपको एक इनकरेजमेंट नहीं मिल रही होती, और अगर अच्छा नहीं चली बिज़नेस तो और उसके ऊपर ठप्पा लग जाए कि जी ये तो कर ही नहीं सकती, she is a loser type, वो वाली बात।
हम्म
सो, आपने अगर अपनी बिज़नेस स्टार्ट करनी है तो you have to be you know आपने ये स्टेप्स लेने हैं सारे और इनको अच्छी तरह चलाना है और कभी हिम्मत नहीं हारनी। और मुआशरा हमारा, हम लोगों से ही बनता है मुआशरा। I am so glad to see you girls sitting here and our psychologist here, कि हम सारे हम we are talking about it, हम इस बारे में बात कर रहे हैं।
definitely. Thank you, thank you.
हमारा माशाल्लाह से इतना <coughs> खूबसूरत हमारा culture है, हमारा आ, हमारा Pakistan इतना खूबसूरत है, हमारी औरतों की सबको पता है कि 52% हमारी आबादी औरतों की है। अगर हमारी औरतें और इकोनॉमिक challenges कितने ज़्यादा हैं हमारे पास, अगर हम काम नहीं करेंगे तो Pakistan कैसे प्रॉस्पर करेगा? अगर एक एक आदमी इंसान काम नहीं करेगा।
Definitely.
लेकिन ये सब हो सकता है अगर घर में, जैसे आपने कहा है कि मुश्किलात मर्द हज़रात ना दें, सासें ना दें, मतलब अगर वो कहीं तो उसकी हेल्प करें।
हाँ जी।
ये इसे कॉलर ऐड करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम, welcome to meri saheli.
वालेकुम अस्सलाम।
जी फरमाइए।
जी, मैं लारेब बात कर रही हूँ रावलपिंडी से। कैसी हैं आप?
बिल्कुल ठीक ठीक, thank you जी। जी लारेब।
मेरा असल में सवाल तो कोई नहीं है, बस मेरे एक जहन में चीज़ चलती थी हमेशा से और आपका टॉपिक आज का मुझे बहुत उससे रिलेटेबल लगा कि जो भी working women होती है, कहीं पर भी काम करने वाली कुछ भी, वो उसके मेल कोलीग दोनों साथ काम कर रहे हैं, एक प्रोजेक्ट पर काम कर रहे हैं, एक जैसा काम कर रहे हैं, फिर भी जो फीमेल्स हैं उन्हें इंसेंटिव्स कम मिलेंगे, उनकी सैलरीज कम होंगी, उनकी एक्नॉलेजमेंट कम होगी, लेकिन मेल्स की हमेशा ज़्यादा होगी।
जी।
तो मतलब Pakistan में रहते हुए एक कॉर्पोरेट सेक्टर में काम करते हुए ऐसा क्यों है? इस, इससे कैसे निकला जाए, इसका क्या हल है?
बहुत शुक्रिया आपका। जी, बेसिकली लारेब का क्वेश्चन ये था, क्वेश्चन नहीं था, जस्ट एन ओपिनियन। जब हम बात करते हैं तमाम ख़वातीन की जो ऑलरेडी ऑफिस प्लेस पे काम कर रही हैं, कहीं ना कहीं एक्सेप्टेंस नहीं है ख़वातीन के लिए, उनको इंक्रीमेंट्स और उनको जो जैसे कहते हैं उनको तरक्कियाती जो लेवल्स होते हैं वो बहुत मुश्किल से मिलते हैं as compare to men on working place. अब जब वर्क प्लेस challenges की हम बात करते हैं तो मैं चाहूँगी कि आप और आप इस पर नज़रसानी ज़रूर करें कि work place challenges work place challenges औरतों के लिए किस तरह से चैलेंजेबल है, प्लीज़।
जो ये बात करी है यहाँ से मैं स्टार्ट करना चाहूँगी क्योंकि it's not on every job, शायद कुछ जॉब्स पे ऐसा होगा जेंडर कंपैरिजन, लेकिन कुछ जॉब्स जो स्पेसिफिक डेजिग्नेशन के साथ हैं उसमें मेल और फीमेल की सैलरीज और इंक्रीमेंट्स का जेंडर के अकॉर्डिंग एज सच डिफरेंस नहीं है। येस, वर्क प्लेस एनवायरनमेंट में जैसे आप कह रही हैं वो बहुत ज़्यादा डिफरेंस ज़रूर है। मैं बाई चांस ऐसे डिपार्टमेंट से आ रही हूँ जहाँ पे हम फीमेल्स थोड़ी ज़्यादा हैं और मेल्स थोड़े कम हैं, लेकिन वो जो कम मेल भी हैं हमने देखा है कि जब हम उनके साथ काम करते हैं वो हमारी कमांड को उस तरह फॉलो नहीं करना चाहते क्योंकि They think कि ये एक लड़की या फीमेल की तरफ से आ रही है, देख लेंगे बाद में कर लेंगे।
हम्म।
डिलेइंग द टास्क जो है ना वो हमें फेस करना पड़ता है क्योंकि वही चीज़ फिर आ जाती है कि जो विमेन का रोल है, उसकी जो पोजीशन है उसको वीकर समझा जाता है और इसलिए भी मेल डोमिनेंसी की वजह से एक माइंडसेट बना हुआ है।
और सैलरी इश्यूज भी इसीलिए आते हैं।
सैलरी इश्यूज़ तो वही मैं कह रही हूँ, स्पेसिफिक अगर किसी जॉब की बात कर रही हैं तो हो सकते हैं, लेकिन मैंने कंपैरेटिवली ये नहीं देखा क्योंकि जो इंसेंटिव जिस स्केल पे मिलना है वो इरिस्पेक्टिव ऑफ जेंडर मिलना है, उसमें ऐसी डिस्क्रिमिनेशन नहीं है।
हम्म।
हाँ, कहीं पे फेवरेटिज्म जेंडर की वजह से, प्रमोशन इश्यूज़ की वजह से हो तो वो तो फिर एक स्पेसिफिक, तभी मैंने कहा वो एक इन्वायरमेंट की बात है जिसमें मेल जो हैं वो सारे नहीं चाहते कि जो फीमेल हैं वो प्रोग्रेस करके उनके साइड बाय साइड या उनके अबव लेवल पे आ जाए।
जी।
मैं इसलिए कह रही हूँ जिस डिपार्टमेंट में मैं काम करती हूँ हम लोग फीमेल्स ऐसी अथॉरिटी सीट्स पे हैं कि हमारे जो मेल हैं वो हमारे सब ऑर्डिनेट के तौर पे काम करते हैं। तो I feel कि सम टाइम वो इस कमांड्स को इस तरह नहीं लेते, वो डिलेइंग टास्क थोड़ा सा आता है और जो मुझे लगता है वो यही लगता है कि वो समझते हैं कि वीमेन रोल क्योंकि वीकर रोल है, इनकी कमांड को थोड़ा सा लेस फॉलो करना चाहिए, हम क्योंकि
हम्म।
जबकि ऐसा नहीं है, women are aesthetically very strong.
mail हैं हमें फॉलो नहीं करना चाहिए।
Yes,
अगेन मैं रिलीजन का ज़रूर दूंगी क्योंकि हम अपनी थेरेपी में रिलीजन का ब्लेंड बहुत ज़्यादा यूज़ करते हैं क्योंकि वो हमारा पार्ट ऑफ लाइफ है और मेजर उसका एक हम पे इन्फ्लुएंस है।
तो उसमें भी कहीं पे ये नहीं कहा गया कि male in any way superior हैं, वो इस सेंस में कहा गया, फिर वही बात रॉन्ग इंटरप्रिटेशन, वो इस सेंस में कहा गया है कि उनकी ज़िम्मेदारी इनफैक्ट मेल पे इसलिए रखी गई है कि वो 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 रिस्क के ज़िम्मेदार है, वो उनकी ज़िम्मेदारी टेक केयर करना है घर की।
हम्म
हमने उस डोमिनेंसी को भी गलत इंटरप्रेट किया हुआ है हमारी सोसाइटी ने कि वो इस वजह से डोमिनेंट हैं कि वो वीमेन पे, फीमेल्स पे, लड़कियों पे हुक्म चला सकें, वो इसलिए डोमिनेंट नहीं है। तो एक माइंडसेट चेंज की ज़रूरत है, जो ये बात कर रही हैं क्यों और आप पूछ रही हैं कि क्यों, तो एक माइंडसेट चेंज आने की ज़रूरत है जो डिफरेंट अवेयरनेस प्रोग्राम्स की वजह से आएगा, कंपेन्स की वजह से आएगा और इन इन तरह से आएगा।
एग्जैक्टली और हम्म
हम वाकई बहुत खुश हैं कि आपने इशू बहुत अच्छा रेज़ किया।
जी ऑब्वियसली आपने बात की कि मेल डोमिनेंसी सोसाइटी में इतनी ज़्यादा है, तो फलाहत अगर हम हमारे पास ऐसी बहुत सारी एग्जांपल्स हैं, समटाइम्स हम देखते हैं कि if there are in companies अगर फीमेल बॉसेज हैं और अगर मेल उनके अंडर काम कर रहे हैं तो they are not happy कि यार एक औरत हमें सुपरवाइज करेगी, तो वो एक्सेप्टेंस ही नहीं है।
हाँ,
तो आप इस चेंज के बारे में क्या कहना चाहेंगी?
आ, मैं ये कहूँगी कि बड़ी खुशी की बात है। <laughs> बहुत खुशी होती है देख के।
Like if a man can be a CEO then why not woman?
हाँ, और ये है कि men have to work harder because I went to a university की uh, uh, थी उनकी कॉन्वोकेशन, तो लग uh, फिर जो हमारे चीफ गेस्ट थे वो uh, दो कुछ साल पुराने गवर्नर साहब थे, तो वो कह रहे थे कि मुझे तो लग रहा है मैं किसी गर्ल्स यूनिवर्सिटी में आ गया हूँ, because सारे गोल्ड मेडल्स उनको मिल रहे थे, बीच में एक कोई सिल्वर मेडल किसी बॉय को मिल रहा था।
हम्म अच्छा
तो औरतें जो हैं जब एक काम की तरफ अगर वो कंसंट्रेट करें तो वो बहुत अच्छा करती हैं। और अगर ऐसी मेल मतलब अगर आपको ये फील हो रहा है because they are perfect at their job, जो अच्छा काम करती हैं वो अपना काम बहुत अच्छी तरह लाइक सीईओज, तो फिर ये है कि जब आपके आपका काम अच्छा हो ना और आपका आप जो भी काम कर रहे हैं, आप जॉब कर रहे हैं, आप बिजनेस कर रहे हैं, आपको you know about your work, तो फिर आप में जो कॉन्फिडेंस होता है ना, फिर आपके सामने कोई आदमी औरत कुछ भी होए वो नहीं, फिर you should not you know make it bother you के
मैटर करता। hmm
But there is still a couple of they I would say कि परसेंटेज है ऐसी, आप बैंक्स देख लें, ट्रू एग्जांपल्स कि बहुत कम आपको वीपी नज़र आएंगी
ऐसा कुछ।
हम्म
औरतें बैंक्स में।
That's true, बिल्कुल ठीक,
हम्म वही मैंने कहा स्पेसिफिक सेक्टर।
एक नॉमिनेट हो रही थी दस से पंद्रह साल की मेहनत के बाद, everyone stood against her, raise their voices against that woman कि why she is going to turn into a VP of the bank.
Hmm
This this is a case happened in Lahore, and you see how the day male chauvinistic society don't let a woman excel in her, uh, in her field.
just imagine.
हम्म
ये चीज़ तोड़ने की बहुत ज़रूरत है कि देखिए औरतें शाना बशाना मर्दों के साथ काम कर सकती हैं। वर्क प्लेस challenges किसी भी लेवल पे हो सकते हैं, हर किस्म के। लेकिन मैं आपको चाहूँगी कि कमेंट अपना ज़रूर करें कि बैंक्स में आप देख लें, अभी अगर हम रिसर्च कर लेते हैं दोबारा से, आपको वीपीज नहीं मिलेंगी, टीचर्स आपको मिल जाएंगी, engineer, engineers, doctors, everyone.
हम्म, नहीं मिलती, बिल्कुल भी नहीं मिलती। अरे आपको एक मज़े की मैं बात बताऊं कि जैसे औरतों का ना दे औरतें भी अगर अपनी यूनिटी शो करें ना तो
Why not banks please?
हम्म
फिर भी, जैसे चेंबर की मैं आपको मिसाल देती हूँ कि if we have to go to department to public department, तो उसके अंदर हम we go as a group. अपना कोई हमारा कोई प्रॉब्लम है, हमारी किसी औरत का किसी भी डिपार्टमेंट से कोई है, हमारा इशू है, तो we go in a group. जब आप एक ग्रुप में जाएँ ना और आप अपनी एडवोकेसी करें, वैसे ही वो डर <laughs> जाते हैं कि इतनी, और हम बिल्कुल ठीक हम बात कर रहे हैं कि this is our problem and this is what we are facing, तो you have to you know इसको हमने वो करना है, ये हमें चैलेंज, तो फिर सुनते हैं। सो uh, ये भी है कि औरतों की एक यूनिटी बड़ी इम्पॉर्टेंट है कि um, एक दूसरे का साथ दें और uh, किसी भी, और I am sure और देते भी हैं, because अभी हम भी बैठे हुए हैं और हम सब का एक हमारा नज़रिया एक ही है।
Hmm hmm
हमें ये पता है कि challenges फेस होते हैं औरतों को, और हमें ये भी पता है कि हमने इसको फेस करना है और कैसे कर सकते हैं। You have to be best at your job, जो भी आप काम कर रहे हैं, आप घर का काम कर रहे हैं, आप बाहर काम कर रहे हैं, आप बहुत अच्छी तरह बड़ी दयानतदारी से करें, तो फिर आप you can even talk back कि नहीं आप ये बात गलत कर रहे हैं, and you have to stand up for yourself.
for yourself.
You absolutely right. आप भी बताएं,
Faiza,
बिल्कुल ठीक कह रही हैं मैं। एबिलिटी वाइज जो है ना कंपैरिजन करें तो ऐसा नहीं है कि वीमेन जो हैं they are less than man. और अगर ये तो बड़ी जॉब्स की बात होगी, अगर हम छोटे छोटे कामों को भी देखें, वो तो मैं कह रही हूँ, वो तो मैं आपको पहले भी कह रही थी कि there are certain jobs, क्योंकि अगर मैं कोई स्केल जॉब की बात करूँ तो उसमें ऐसा कंपैरिजन तो नहीं है, लेकिन अगर कोई ऐसी जगह जैसे कि बैंक्स हैं उस पर वाकई ऐसा देखा गया है, क्योंकि मैं भी
बैंक्स का बताएं। मैं जैसे बात कर रही थी, एग्जांपल भी दे रही थी कि वाई।
I mean, and Faiza, not only banks, there are a lot of things that women can do better.
banking background से बड़ी familiar हूँ, ऐसे जहाँ पे, हाँ जी बिल्कुल
A lot of NGOs in our country run by women.
वो विमेन की हैं।